नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Knowledge All About में स्वागत है। मैं हूं श्रवण पटवा। मैं आज आप सभी को मोबाइल और Pc के माध्यम से आईआरसीटीसी साइट में ट्रेन टिकट कैसे रिजर्वेशन करते हैं बताने वाला हूं। आईटीआई, अप्रेंटिसशिप, एसएससी, रेलवे और अन्य ऑनलाइन फॉर्म और हर छोटी मोटी टिप्स और ट्रिक्स के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इसी के साथ आज का वीडियो शुरू करते हैं। अपने मोबाइल के ब्राउज़र को ओपन करने के बाद गूगल में IRCTC टाइप करें, उसके बाद एंटर बटन पे क्लिक करें। उसके बाद सामने आपको IRCTC ई टिकटिंग सिस्टम का इंटरफेस दिखाई देगा, उस पर आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको एक अलर्ट मैसेज शो करेगा, उसे स्क्रॉल करें। स्क्रॉल करने के बाद ओके बटन पे क्लिक कर दें। उसके बाद आपको आईआरसीटीसी का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आपको फ्रॉम टू और किस डेट को ट्रेन टिकट रिजर्वेशन करना है वह डेट आपको यहाँ पे शो करेगा। किस डेट को और कहाँ से कहाँ तक आपको ट्रेन टिकट करना है वह एंटर करने के बाद आप फाइंड ट्रेन पे क्लिक करें। यहाँ पे आप जर्नी क्लास अपना चूज कर लें। उसके बाद जर्नी डेट भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। नंबर ऑफ पैसेंजर, कितने लोगों का ट्रेन टिकट करना है या आपको कितने लोगों के साथ सफ़र करना है, वह सिलेक्शन करने के बाद आप मॉडिफाई सर्च पे क्लिक करें। मॉडिफाई सर्च पे क्लिक करने के बाद आपको फाइंड ट्रेन फाइंड का एक मैसेज शो करेगा। वहाँ पे आप सेकेंड क्लास चेक एबिलिटी पे सर्च करें। यहाँ आपको करंट स्टेटस वह आपको शो करेगा। यहाँ भी आप अपने इच्छित डेट के अनुसार रिजर्वेशन कर सकते हैं। यहाँ पे बुक नाउ पे क्लिक करें। यहाँ पे एक कंफर्मेशन मैसेज शो करेगा, I agree पे क्लिक करें। उसके बाद आपको लॉगिन का इंटरफेस दिखाई देगा। जिनका आईआरसीटीसी में अकाउंट है वो अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल करके यहाँ लॉगिन कर लें। यहाँ पे नीचे आपको एक कैप्चर कोड शो करेगा। यहाँ कैप्चर कोड भी डालना अनिवार्य होता है, बिना कैप्चर कोड का आप लॉगिन नहीं कर सकते।
उसके बाद आपको यहाँ पैसेंजर का नेम नेम, एज और जेंडर फिल करना है। फिल करने के बाद यहाँ पे आप कितने पैसेंजर का करना है, एड पैसेंजर पे क्लिक करके आप एक से अधिक पैसेंजर का भी एक ही टिकट में टिकट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ एक ट्रेवल इंश्योरेंस का टर्म एंड कंडीशन शो करेगा, इसे यस या नो पे क्लिक करें। अभी कोविड नाइन्टीन के कारण your destination address fill करना अनिवार्य हो गया है। आप कहाँ से कहाँ सफ़र कर रहे हैं, कहाँ जाना है, उसका कोविड नाइन्टीन के कारण यहाँ पे फिलअप करना बहुत ज़रूरी है। साथ ही आप यहाँ पे राइट साइड में चेंज बोर्डिंग स्टेशन भी आप चेंज कर सकते हैं यहाँ से, और यदि नहीं करना है तो उसे छोड़ दें। यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना बहुत ज़रूरी है, मोबाइल नंबर भी अपना फिल कर लें। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद यहाँ आपको पेमेंट मोड का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है। आप किस माध्यम से अपना ट्रेन का टिकट पेमेंट करना चाहते हैं, यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू बटन पे क्लिक करें। उसके बाद आपको यहाँ ट्रेवल पैसेंजर का डेटा शो करेगा। वहाँ पे एक ट्रेन शेड्यूल, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना टिकट का फीस लग रहा है। इसमें आईआरसीटी का चार्ज सत्रह रुपये सत्तर पैसे लगता है। और साथ ही यहाँ एक कैप्चर कोड है, कैप्चर कोड बिना फिल किए आप कंटिन्यू नहीं कर सकते, इसे डालना अनिवार्य होता है। कैप्चर कोड डालने के बाद कंटिन्यू बटन पे क्लिक करें। उसके बाद एक आपको कंफर्मेशन मैसेज शो करेगा, उसे यस पे क्लिक करें। उसके बाद आपके सामने पेमेंट ऑप्शन का एक इंटरफेस दिखाई देगा, उसमें आपको किस माध्यम से पेमेंट करना है आप उसका चुनाव कर लें। मुझे Bharat Q R scan and pay के माध्यम से पेमेंट करना है तो उसका मैं चूज किया। उस चूज करने के बाद मेक पेमेंट पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप यहाँ क्यू आर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। इसका ट्रांजैक्शन टाइम दिया होता है, इस टाइम के अंदर ही आपको पेमेंट करना होगा। यदि पेमेंट का ऑप्शन आपने गलत चूज कर लिया है तो यहाँ से कैंसिल बटन पे क्लिक करके फिर से वापस जाकर आप अपना दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। पेमेंट होने के बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आप राइट साइड में इधर प्रिंट टिकट का ऑप्शन शो करेगा, इंग्लिश हिंदी जो आप जिस माध्यम में आपको करना है आप कर लें। उसको करने के बाद आपको इस प्रकार का ट्रेन टिकट रिजर्वेशन हो जाएगा। इसे आप प्रिंट करके अपने पास सेव कर सकते हैं। आप जो ईमेल आईडी दिए हैं उस पर भी आपको मेल के माध्यम से टिकट आपके मेल पे चला जाता है। आप वहाँ से भी डाउनलोड करके अपने पास से सुरक्षित रख सकते हैं। तो इस तरह मैंने आपको आसान तरीके से आईआरसीटी में ट्रेन टिकट करने के लिए बताया है। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। जो लोग मोबाइल के माध्यम से अपना ट्रेन टिकट रिजर्वेशन करना चाहते हैं उनको मैं बताना चाहूँगा कि आप अपने मोबाइल के ब्राउज़र को ओपन करने के बाद राइट साइड में जो यहाँ पे तीन डॉट दिखाई दे रहे हैं, किसी किसी मोबाइल में तीन डॉट दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, या यहाँ पे एक अपलोडिंग का साइन बना होता है, उस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आप अपने मोबाइल के ब्राउज़र में ए ए यहाँ पे एड टू होम स्क्रीन के नीचे डेस्कटॉप साइट दिखाई दे रहा है, इसे आप इनेबल कर लें। इनेबल करने से दोस्तों यह फ़ायदा होगा कि आपका जो पेज ओपन होगा ब्राउज़र पे वह पीसी के जैसा ओपन होगा। तो इसमें आपको किसी भी तरह के जानकारी को सर्च करने में दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो आप इस तरह मोबाइल के माध्यम से भी आसानी से आईआरसीटीसी का ट्रेन टिकट या ऑनलाइन किसी भी तरह के फॉर्म आप डेस्कटॉप साइट को इनेबल करने के बाद ही करें, जिससे आप बहुत सारी परेशानियों से बच सकते हैं, आपको प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे। तो इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही। Tata, bye bye, thanks for watching.